इस तरीके से पॉम करके जो भी लेर्स आपको निकाल दी है वो आप पहले निकाल दीजिएगा क्योंकि बाद में आप खीचोगे तो आपता हेरस्ट बिगड़ सकता है अगर आपके ज्यादा लॉंग लेर्स हैं तो में निकाल लिए मुझे जितना निकालना था उसके बाद से एक रबर मेंग ले लेंगे हम लोग और इस तके से रवड बैंड को अए उसके से खीचेंगे इसके बाद से हेर के साथ साथ में ही रवर मेंड को ट्वीच करेंगे में को बाले किसे हैर को कि स्चेश को सुणiva को dabben को the hair को स्वेट इसको किया जबने इसको थी जब है से आपको जितना भी ठाइट करना है अंट पर पसके से कर लीजिएगा और अच्छे से फीछ रज डषिक अगरी जाग। वाण गीछवर और थीकेटा है यह हमारा फॉस्ट हेयर स्टाल इस चोटे बालों में भी इस तरही किसे बड़ा बीग बन आपका बन सकता है और जो एक्स्टा हेयर है उसको लपेट दीजिए अपने बन के चाहरो तरफ और यह हमारा फॉस्ट एस फॉस्ट बन वन जबड बैंट की मदब से कंप्लीट हो गया है थोड़ा थोड़ा मैं हेयर को खीच ले दिया तो आई वोब आपको यह वाला पहला हेयर स्टाइल हमारा पसंद आया हो यह मैंने कहीं से नहीं देखा है बैठे बैठे मैं सोच रही कि पिर से आप लोगो इस टाइब की वीडियो बहुत पसंद आती हैं कि वान्स अबड बैंट से इतना सुन्द सा मैसी बन यह खुलता हो ना बिल्कुल देए आप मार्केट जाओ कहीं भी जाओ इस टाइब करने जा रहे हो घर में काम करते हो तो भी आप इस तरीके से बन बना सकते हो तो यह उत्या है कमप्लीट हो गया सब्सक्राइब की तरफ और भी वन रमवर्ड बैंट की मतरते हैं चली सेटिए तरीए अर्स अर्स टाइल की तरफ आफ पकड़ने हैं करेंगे इस तरीके से प्रकड़ना है निजे की तरफ पर हैंड लेके जाएंगे इस तरीके से प्रकड़ेंगे एक्स्टा हेयर को इस तरीके से लपेड देंगे और ये हेयर को ऐसे करेंगे देन अपना रबर्ट बेंड लीजिए और जितना तक आपका टाइट हो जाए है उतनी बार लपेट दीजिए और यह हमारा सेकेंड हेर स्टाइल कंप्लेट हो गया है इसको आप लो हाई जितना आपको अच्छा लगे उसके अरकॉर्डिंग लग सकते हो लेयर निकालना ही है मेरे फेस चौड़े है आप अपने फेस के एकोड़िए तो मत निकाली है तो यह हमारा सेकेंड हेर स्टाइल कंप्लेट हो गया है यह भी आपका बिल्कुल नहीं सुलता है आप अप अपना बनाओके तो भी अच्छा लगगा लो बनाओके तो भी त्विस्ट करके अगर आपके बाल बहुत चोटे पतले हैं तो अब इस तरीके से थोड़ा पहली ही खीच लिजेगा ताकि आपका जो बन है वो मैसी सा लुकाए और आपके बाल बहुत जादा पतले ना लिखे उसके वैसे आप इस तरीके से लपेटते जाओ साथ साथ में आपको अपना जबडबेंड लेना है जितना भी उंचा आपको रखने है उतना आपकी चोईस है आपको कितना हाई रखना है यह वाला बन थोड़ा सा हाई में ही अच्छा लगता है तो मैं दुबारा से एक बाल कर लेती हूँ थोड़ा और आगी की परस लाके ट्विस्ट करेंगे देनाथ के भी बार छोटे पतले हैं तो इस तरीके से खीच लोगे पहले खीच रहे वाद से इसको लपेटेंगे इस तरीके से फिर से खीचेंगे साथ साथ में ताकि आपके बन को एक मैसी सा लूप मिल जाए इस तरीके से अपना रबर बेंड लीज़े और बन पे लगा दिए आज सफ़ने है और अपना हेर अपो खीच लीजे ताकि आपके वालों को थोड़ा सउ वॉल्यूम दिखें बालो में और यर्गोरें निकालने पर मैंने पहले ही बतायाسم कि अपी ऎकर बार निकालने पर कई बार हमारे यहां से खीक जाते हैं जो कि अब का बन का लूक खराब हो जाता है जिसके वज़े से और यह हमारा थर्ड हेर स्टाइल कंप्लेट हो गया तो चलते हैं फोर्थ हेर स्टाइल की तरफ वान जबड बैंड की मदद से इसको मैं पहले उपन कर लूँ फोर्थ हेर स्टाइल में भी आपको सारे बालो को क्राउन एरिया पे लेकर आना है अच्छे से कॉम कर लिजेगा उसके बालो को टू पार्ट में डिवाइड कर लेना है इस तरीके से ओके डिवाइड करने के बाद से सिंप्ली आप ट्विस्ट कर लोगे सारे बालो को करने के बाद से इस तरीके से आप बंद बना लोगे और रवर्ट बैंड से इसको सिस्क्यूर प्राद देंगे तो यह हमारा फोर्थ हेर स्टाइल कंप्लीट हो गया आप चाहो तो इसके साथ दो तीन यू पिंस भी एड़ कर सकते हो बड़ मुझे कहीं जाना नहीं है तो मैं नहीं एड़ कर रही हूं और यहां से अगर आपका रवर्ट बैंड दिखें में इतरह थोड़ा सा इस तरीके से खीच देना तो वह अंदर की तरह साइड हो जाएगा तो यह हमारा फोर्थ हेर स्टाइल कंप्लीट हो गया है ओनली वन रवर्ट बैंड की मदद से चलते हैं पांचे हेर स्टाइल के पांचे हेर स्टाइल से आपको अपने क्राउन शेर से इस तरीके से हेर लेदा हाफ क Heart की मौ कंप्ली दौने के बाद से इसमें ऑप दानिंड Lगा देना है अ हे बर पेंड बैंड लगाने के बाद से आपको अपने फौरम टेरिय के से बालो को खीच लेना है जब आप अच्छे से खीच लोगे तो आपको यहां से एकदम ऐसे करके टाइट नहीं करना है ज़स्ट नीचे से आपको नीचे से हेल पकड़के इस तरीके से टाइट करना है टाइट करने के बाद से थोड़ा सा दबर बैंट को खीचना है एक होल कर देना है इतमे और इस तरीके से ट्विस्ट कर देना है ऑगे ट्विस्ट करने के बात से अगेन आपको साइट कर देना है यह अब यह आपका पाँत्रा हैस्ट्रा कम्प्लीट हो जागा ओन्ली वन लबरबेंड की मदद से थोड़ थोड़ा खीच के अपना पॉक का लुक दे दीजिएगा अपने बालों में तो यह हमारा पांच्वा हेस्टाइल कंप्लीट हो गया है तो आपको कौन सा हेस्टाइल सब्सक्राइब कमेंट बॉक्स में जरूब बताएगा और वान लवर बेंट की मतलब से यह पांच के लिद नहीं फिर मिलेंगे नेक्ट वीडियो के साथ तब तक लपना ख्याव देखिया मुझा इसी सब्सक्राइब बाइबाइब